अब देखें, third question है, cot x is equal to minus root 3, cot x is equal to minus root 3, again cot x का कोई general solution नहीं है, इसे tan में convert करना पड़ेगा, then tan x is equal to minus 1 by root 3, अब उनको ये देखना है कि tan x की value minus भी हो, और 1 by root 3 का आई नहीं कितनी value पर, 90 से तो 10 की value positive रहती है, A, S, T, C, second coordinate में 10 की value negative रहती है, जब हम second coordinate में जाएंगे, तो हम 90 plus theta कर सकते हैं, या 180 minus theta कर सकते हैं, हम plus से चलते हैं, तो 90 plus लिखने जा रहे हैं, तो हमको मालूम है कि जब हम 90 लिखेंगे, तो 10 का expression cot में convert होगा, तो cot की value 1 by root 3 कब होगी, cot 60 पर होगी, तो यहाँ पर में 60 लिखना पड़ेगा, तो 10 90 plus 60 की value 1 by root 3 होगी, minus 10, लेकि इस को मेशा ऐसे लिखेंगे, A, S, T, C लिखेंगे, अब negative आ रहा है, स्टेट हैं, या आप 10 second coordinate में आएगा, second में 10 negative आएगा, 90 plus लिखा, वो cot में convert होगा, इस angle convex से आपके अरेंज किया है कि cot में जो value है, वो यहाँ पर आज ऐसे होगा है, यह equals to 10 150 degree और इसे अगर हम radian में convert करें, तो कितना हो जाएगा, 5 pi by 6, तो यहाँ पर लिखा जाएगा, 10 x is equal to tan 5 pi by 6, अब उनको मालूम है कि 10 theta अगर 10 alpha है, उसका general solution क्या होगा, x is equal to n pi plus 5 pi by 6, यह इसका general solution आगया, general solution, अब इसका हमें principal solution भी निकालना है, principal solution का मतलब, अब वो सारी values भी बिलानी है, जो 0 और 2 pi के बीश में, case number 1, n is equal to 0, n 0 लेंगे तो x की value क्या है कि, 5 pi by 6, जो 0 और 2 pi के बीश में लाए जबती है, n is equal to 1 लेंगे, तो यह value तो principal solution होगी, अब अगर 1 लेंगे तो pi plus, pi plus 5, 5 by 6, x कि इतना आएगा, 11, 5 by 6, देखें, x की value 2 pi exceed नहीं कर पाई, अगर यहां 12 pi होता, तो यह 2 pi आता, तो यह value 0 और 2 pi के बीश में, इसलिए यह भी principal solution होगी है, अब अगर अब यहाँ n की value 2 लेंगे, तो यह क्या होगा, 2 pi plus 5, 5 by 6, अब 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 सी बात है कि 2 pi से बड़ी value हो जाएगी, तो हम इसे consider नहीं करेंगे, अगर minus लेते हैं, कभी के क्या आएगा, n अगर minus होन लेंगे, तो minus pi plus 5, 5 by 6, यह पूरी value negative आएगी, minus 6 pi plus 5 pi, यह को मैं assume लेंगे, तो हमको मिलेगा, minus 6 pi plus 5, 5 which is minus 5 by 6, पूरी value negative आ रहे हैं, और negative value principle solution में नहीं दी जाती है, इसलिए यह भी consider नहीं किया जाएगा, तो जो हमारा principle solution आएगा, पहली value x की, 5, 5 by 6, और दूसरी value, 11, 5 by 6 होगी, यह ही इसका general solution है, और principle solution में आप लिज़ेंगे, यह दोनों values की, यह दोनों 0 और 2 pi के बीच में लाइट आ रहे हैं,